आज के इस वीडियो में लर्निंग थ्योरीज में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं बैंडूरा के social learning theory के बारे में कि बैंडूरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत क्या है और अपनी इस थ्योरी में बैंडूरा ने लर्निंग के बारे में क्या बताया है कि लर्निंग किस तरह से होती है। तो इस वीडियो में हम बैंडूरा के social learning theory की बात करेंगे, इसके प्रिंसिपल्स की बात करेंगे, इंपॉर्टेंस की बात करेंगे, लर्निंग स्टेप्स की बात करेंगे और लास्ट में हम जानेंगे कि इसके एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस क्या-क्या हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले अगर हम बैंडूरा की बात करें तो बैंडूरा का जन्म कब हुआ? 4 दिसंबर 1925 को इनका जन्म हुआ। He was an influential social cognitive psychologist की एक सामाजिक संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक थे। And he propounded the social learning theory कि उन्होंने सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया। In this theory he gave a prominent place to self directed learning कि इस सिद्धांत में उन्होंने स्वनिर्देशित अधिगम को प्रमुख स्थान दिया। तो अब हम क्वेश्चन आता है कि सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग क्या है या स्वनिर्देशित अधिगम क्या है, तो उसकी भी हम बात करते हैं। According to this theory we learn mostly by watching and listening to others की उनका ये सिद्धांत क्या कहता है। देखिए social learning theory की जब हम बात कर रहे हैं तो अब social learning theory क्यों कहा जाता है, क्योंकि इस सिद्धांत के अनुसार हम ज़्यादातर दूसरों को देखकर तथा सुनकर सीखते हैं। एक बच्चा जब धीरे-धीरे बड़ा होता है तो अपने पेरेंट्स को देखता है, अपने सोसाइटी के लोगों को देखता है, अपने टीचर को देखता है, तो उन्हीं को देखकर जैसे वो बिहेवियर करते हैं तो उन्हीं को देखकर और उनका जो बिहेवियर है उसी को इमिटेट करता है, तो उन्हीं से चीज़ों को सीखता है। तो इस सिद्धांत के अनुसार हम ज़्यादातर दूसरों को देखकर तथा सुनकर ही सीखते हैं। तो बच्चे प्रारंभ से ही दूसरों के व्यवहार को ध्यानपूर्वक देखना शुरू कर देते हैं। ठीक है, बच्चा क्या करता है, घर में अपने पेरेंट्स को देख रहा है, सोसाइटी में लोगों को देख रहा है, अपने दोस्तों को देख रहा है, अपने टीचर को देख रहा है। तो अगर आ, सामने वाला अच्छा बिहेवियर करेगा तो बच्चा अच्छी चीज़ें सीखेगा, सामने वाला अच्छा बिहेवियर नहीं करेगा तो बच्चा खराब चीज़ें सीखेगा। Then children start following these behaviours कि बच्चा इन व्यवहारों का अनुसरण करना स्टार्ट कर देता है। कौन से व्यवहार? जो दूसरों को करते हुए देखता है, और फिर बच्चा स्वयं भी उस तरह का व्यवहार करने लगता है। ठीक है, तो अब देखिए इस थ्योरी का मतलब क्या है, सोशल लर्निंग क्यों कह रहे हैं, क्योंकि बच्चा क्या है, दूसरों को देख रहा है, दूसरों को सुन रहा है और वही चीजें बच्चा सीख रहा है। अगर उसे अच्छी चीजें सुनने को देखने को मिलती है तो अच्छी चीजें सीखेगा, बुरी चीजें देखने को सुनने को मिलती है बुरी चीजें सीखेगा। अब सिंपल सी बात है कि अगर कोई बच्चा बहुत अच्छे से बोलता है, ठीक है, प्यार से बोलता है, तो मतलब उसके आसपास का एनवायरनमेंट ऐसा होगा, उसने दूसरे लोगों को प्यार से बोलते हुए सुना होगा। कोई बच्चा बार बार गाली दे के बात करता है, मतलब उसने उसके आसपास की जो सराउंडिंग है उस तरह की होगी, उसने अपने नेबरहुड में अपने घर में लोगों को बार बार गाली देते हुए देखा होगा, तो फिर वो भी उस बिहेवियर को अपना रहा है।
तो यह सिद्धांत अवलोकन अथवा नकल करके सीखने पर बल देता है, ठीक है। तो इस सिद्धांत में किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, ऑब्जर्वेशन और इमिटेशन। बच्चा दूसरों को ऑब्जर्व कर रहा है और फिर जो ऑब्जर्व कर रहा है उसी को इमिटेट कर रहा है, तो अवलोकन अथवा नकल करके सीखने पे बल देता है। यह इस बात पर बल देता है कि सामने वाला व्यक्ति हमारे लिए रोल मॉडल है, तो ये सामने वाले व्यक्ति को रोल मॉडल मानता है, ठीक है। एक बच्चा है और उसके सामने वाला व्यक्ति कौन है, उसके पेरेंट्स हो गए, उसके सोसाइटी के लोग हो गए, उसके टीचर हो गए। अगर ये लोग बच्चे के साथ अच्छे से व्यवहार करेंगे, बच्चे के साथ अच्छे से बात करेंगे, तो बच्चा भी वही पॉजिटिव चीज़ें सीखेगा। लेकिन अगर ये लोग बच्चों के साथ सही से व्यवहार नहीं करेंगे, सही से बात नहीं करेंगे, झूठ बोलेंगे, गलत बोलेंगे, तो बच्चा भी वही चीज़ें सीखेगा। This theory consider one's own thinking and understanding essential for learning, कि देखने के अलावा, ऑब्जर्वेशन के अलावा, ठीक है, इमिटेशन के अलावा ये सिद्धांत अधिगम के लिए अपनी स्वयं की सोच और समझ को आवश्यक मानता है। तो ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दो चीजें हैं, जैसे हमने बिहेवियरिस्टिक थ्योरी में देखी, ठीक है, कि बच्चा सामने वाली चीज को देख रहा है और उसके प्रति अनुक्रिया कर रहा है, और दूसरी जब हमने कॉग्निटिव थ्योरी की बात की तो वहां पर बच्चा सोच समझकर डिसीजन ले रहा है, निर्णय ले रहा है। तो यहाँ पर इन दोनों चीजों को हमें देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर चाहे चाहे हम बिहेवियरिस्ट की बात करें, कॉग्निटिव की बात करें, तो दोनों का मिला जुला रूप हमें बैंडूरा की इस थ्योरी में देखने को मिलता है। तो therefore Bandura name social learning theory as social cognitive theory, कि बैंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत को सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत का नाम भी दिया गया है, क्योंकि बच्चा दूसरों को देख रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है, उसको इमिटेट कर रहा है, लेकिन साथ के साथ अपनी बुद्धि भी इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। दूसरों को देख रहा है, सोच समझ रहा है कि मुझे आ, कौन सा बिहेवियर अपनाना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उसके हिसाब से बच्चा डिसीजन लेता है और उन चीज़ों को अपनाता है, चीज़ों को करता है। This theory explain how people develop social, emotional, cognitive and behaviour abilities. की ये सिद्धांत बताता है कि लोग सामाजिक, सांवेगिक, संज्ञानात्मक और व्यवहारात्मक योग्यता का विकास कैसे करते हैं, चीजें सीखते कैसे हैं। तो इसलिए जैसे मैंने आपको बताया कि इसे व्यवहारवाद और संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांतों के बीच की योजक कड़ी के रूप में देखा जाता है। It is said to be the connecting link between behaviourism and cognitive learning theory, कि दोनों का एक मिला जुला रूप हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो this principle combines all three, ये सिद्धांत, ये प्रिंसिपल, यहाँ पर तीन चीजें जो कंबाइन हमें देखने देखने को मिलती है, तीन चीजों का कॉम्बिनेशन। अटेंशन, दूसरों को देख रहा है बच्चा, ठीक है, दूसरों को ऑब्जर्व कर रहा है। मेमोरी, जो दूसरों को ऑब्जर्व कर रहा है उस ऑब्जर्वेशन के बार बार जब आप कोई चीज़ ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं, तो धीरे धीरे वो आपकी मेमोरी में आने लगती है, ठीक है। और फिर जब आप उस तरह का व्यवहार करने लगते हैं तो अगर आपके नेबरहुड से उस व्यवहार के प्रति आपको अगर बार बार मोटिवेशन मिले, ठीक है, इंस्पिरेशन मिले, तो आप उसको अपनी लाइफ में अपना लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तीन चीज़ें हैं, अटेंशन है, मेमोरी है और इंस्पिरेशन है, या आपको इसको रिइंफोर्समेंट भी कह सकते हैं, आप इसको मोटिवेशन भी कह सकते हैं। तो इसलिए Albert bandura को प्रथम मानव व्यवहार संज्ञान संज्ञानवादी कहते हैं कि that is why Albert Bandura is called the first human behaviour cognitivist, ठीक है, कि उनको जो ह्यूमन बिहेवियर कॉग्निटिविस्ट कहते हैं कि मतलब यहाँ पर दो चीज़ें आ रही हैं, ह्यूमन बिहेवियर भी इनकी इस थ्योरी में आ रहा है, ठीक है, जैसा कि बिहेवियरिस्ट कहते हैं, और दूसरा है कॉग्निटिविस्ट जो मेमोरी की बात करते हैं, मेंटल एक्टिविटीज़ की बात करते हैं, वो भी चीज़ें इनकी थ्योरी में देखने को मिलती है। तो इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, इनकी जो थ्योरी है या हम bandura को, इनको फर्स्ट ह्यूमन बिहेवियर कॉग्निटिविस्ट कहते हैं, प्रथम मानव व्यवहार संज्ञानवादी इनको हम कहते हैं। अब इनकी अगर एक्सपेरिमेंट की बात करें, इन्होंने सोशल लर्निंग जो थ्योरी दी, तो अब उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था, ठीक है। तो bandura ने एक बालक पर बोबो डोल का प्रयोग किया। बोबो डोल, बोबो डोल क्या होती है, क्या आ, आपने देखा होगा, एक तरह का एक गुड्डा होता है, ठीक है, आप उसको अगर पंच मारते हैं, ठीक है, तो वो वापस खड़ा हो जाता है। तो आ, उन्होंने बोबो डोल पे अपना एक एक्सपेरिमेंट किया और क्या किया, उन्होंने एक बालक को एक बोबो डोल दिया। फिर bandura ने उस बालक को तीन तरह की मूवी दिखाई, ठीक है। बोबो डोल आप एक तरह की गुड़िया मान लो, एक तरह का डोल मान लो, उन्होंने बच्चे को दिया और बच्चे को उन्होंने तीन तरह की मूवी दिखाई। सबसे पहली मूवी क्या थी? सबसे पहली मूवी जिसमें सामाजिक मूल्यों पर आधारित थी, ठीक है। The first movie was based on social values, जिस जिसे देखकर बालक बोबो डोल के साथ सामाजिक व्यवहार को दर्शाता है। The second movie based on love, दूसरी मूवी प्रेम पर आधारित थी, तो उस मूवी को देखकर बोबो डोल के साथ वो स्नेह करता है। और तीसरी मूवी क्या थी, हिंसात्मक थी, ठीक है। और जब इस मूवी को बच्चा देखता है तो क्या करता है, बोबो डोल का गर्दन पकड़कर उसको तोड़ देता है, ठीक है। तो जब इनकी इस एक्सपेरिमेंट की अगर हम बात करें तो बच्चे ने जैसा देखा उसी को बच्चे ने अपनाया। तो इस प्रयोग के आधार पर बंडूरा bandura ने निष्कर्ष निकाला कि छोटे बच्चों को यह नहीं पता होता कि उसे क्या सीखना चाहिए, क्या नहीं सीखना चाहिए। वो दूसरों को जैसा करते हुए देखता है वैसा ही चीज़ों को सीखता है। दूसरों को गलत काम करते हुए देखता है बच्चा गलत काम सीखता है, दूसरों को चोरी करते हुए देखता है बच्चा चोरी सीखता है, दूसरों को अच्छा काम करते हुए देखता है तो अच्छा सीखता है। तो इसीलिए इसलिए बच्चों के सामने हमेशा आदर्श व्यवहार को प्रस्तुत करना चाहिए। इसलिए पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सोसाइटी के लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चे के सामने एक आदर्श व्यवहार, एक अच्छा व्यवहार प्रस्तुत करें, सही बोले, प्यार से बोले, गलत चीज़ें ना बोले, क्योंकि बच्चे को सही गलत का पता नहीं होता, वो जैसा देख रहा है दूसरों को करता हुआ बच्चा वैसा ही चीज़ों को सीख लेता है। तो अब अगर हम इनके जो लर्निंग थ्योरी है इसकी अगर हम स्टेजेस की बात करें, ठीक है, तो सबसे पहला स्टेज क्या है, व्यवहार पर ध्यान देना तथा उसे समझना। एक एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं कि अगर मान लो एक टीचर है, रोज बच्चों को पढ़ाती है, तो बच्चा क्या करेगा, रोज उसको देखेगा, ठीक है, रोज उसको ऑब्जर्व करेगा कि किस तरह से वो टीचर बोल रही है, किस तरह से वो ब्लैक बोर्ड के ऊपर लिख रही हैं, ठीक है, क्लास में किस तरह से क्वेश्चन पूछ रही हैं, तो उनके बिहेवियर को डेली नोटिस कर रहा है, डेली ऑब्जर्व कर रहा है। अब जब हम किसी चीज़ को डेली ऑब्जर्व करते हैं तो डेली ऑब्जर्व करते करते वो चीज़ धीरे धीरे हमारे माइंड में आने लगती है। टीच बच्चे को पता है कि अच्छा टीचर इस तरह से बोल रही है। अगर मान लो आ, वो टीचर बच्चे के लिए रोल मॉडल हुई तो बच्चा क्या करेगा, उनको ऑब्जर्व करेगा, डेली ऑब्जर्व करेगा, और ऑब्जर्व करते करते जो टीचर की बिहेवियर है, ठीक है, उनकी बात करने की आदत है, चलने की आदत है, बोर्ड पर लिखने की आदत है, अगर मान लो टीचर की राइटिंग बहुत अच्छी हो गई तो बच्चे का उस पर भी काफ़ी, बच्चे के माइंड पर वो भी चीज़ काफ़ी असर डालती है। तो बच्चा पहला क्या करता है, फर्स्ट स्टेप में टीचर को डेली देखता है, ऑब्जर्व करता है, ठीक है, और उसके बाद धीरे धीरे जब लगातार ऑब्जर्व करता है तो चीज़ें उसकी माइंड में आने लगती है, उसकी माइंड में स्टोर होने लगता है। और फिर बच्चा क्या करता है कि जो भी टीचर का बिहेवियर है, जो भी लिखने का तरीका है, बोलने का तरीका है, धीरे धीरे उसको सोचता है, समझता है और सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसको इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। अगर मान लो टीचर बहुत अच्छा बोलती है तो बच्चा क्या करेगा, डेली ऑब्जर्व करेगा, धीरे धीरे जब बच्चा बोलेगा तो अपनी टीचर्स की बातों को ध्यान में रखेगा कि टीचर कैसी बोलती है, तो धीरे धीरे उस तरह से बोलने की कोशिश करता है। तो जो भी सेकेंड स्टेप में बच्चे ने माइंड में जो भी चीज़ें स्टोर की, ठीक है, उसको थर्ड स्टेप में क्या करेगा, उसको सोचेगा, समझेगा और फिर उस हिसाब से आ, उसको रिप्रोडक्शन, पुनः प्रस्तुतिकरण, उस जो व्यवहार है, उनके बोलने का तरीका है, उसको अपने व्यवहार में लाकर उसको बोलने की कोशिश करेगा, उस तरह से उनकी तरह बोलने की कोशिश करेगा, अच्छी राइटिंग में लिखने की कोशिश करेगा। तो जब उसकी इस बिहेवियर को, उसकी इस बिहेवियर को उसकी क्लास में उसकी टीचर की तरफ से, उसके पेरेंट्स की तरफ से अगर एक्सेप्टेंस मिल जाती है, ठीक है, सब उसको एक तरह से मोटिवेशन मिलती है, सब कहते हैं कि नहीं तुम काफ़ी अच्छा कर रहे हो, तो धीरे धीरे इस तरह के जो बिहेवियर को बच्चा क्या करता है, फोर्थ स्टेप में आते आते उसको अपनी लाइफ में उसको अपना लेता है। तो इस तरह से बच्चे की लर्निंग होती है। फर्स्ट स्टेप में बच्चा देखता है, दूसरी स्टेप में बार बार देखकर उसको अपनी मेमोरी में उन उस ऑब्जर्वेशन को बिल्कुल स्टोर कर लेता है। थर्ड स्टेप में क्या करता है, सोचता है, समझता है और उस तरह का बिहेवियर जो है उसको करने की कोशिश करता है, उसको एक तरह से रिप्रेजेंट करता है। और फोर्थ स्टेप में जब उसको उसकी इस बिहेवियर के लिए उसको सोसाइटी के लोगों की एक्सेप्टेंस मिलती है, रिइंफोर्समेंट मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, तो उसको धीरे धीरे अपने व्यवहार में अपना लेता है। तो इस तरह से बच्चों की लर्निंग होती है।
अब अगर हम इसके की एलिमेंट्स की बात करें, सोशल लर्निंग का की एलिमेंट्स क्या है, तो मोटिवेशन है, ठीक है, जो बच्चों को टीचर से मिल रहा है, जो बच्चों को फ्रेंड से मिल रहा है, जो बच्चों को पेरेंट्स से मिल रहा है, और, अ, सेल्फ कंट्रोल उसकी लर्निंग है, ठीक है। फिर उसका अपना खुद का विवेक है, उसका खुद का अपना डिसीजन है, और जो सामने देख रहा है उसके प्रति उसकी स्वयं की, अ, एक तरह से अनुक्रिया है, रिस्पॉन्स है। तो ये की एलिमेंट्स है सोशल लर्निंग के जो bandura ने बताए हैं। अब अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इस सिद्धांत में स्वनिर्देशित अधिगम को प्रमुख स्थान प्रदान किया जाता है कि बच्चा दूसरों को देखता है और दूसरों को देखकर, आ, उसको ऑब्जर्व करता है, और ठीक है, और उसके बाद, आ, खुद से सोचता है, समझता है कि क्या अपनाना चाहिए, किस तरह से उस चीज़ को अपनाना चाहिए। तो यहाँ पर स्वनिर्देशित अधिगम की बात की जा रही है, सेल्फ डायरेक्टेड लर्निंग की बात की जा रही है। तो इस सिद्धांत के अनुसार हम दूसरों को देखकर तथा सुनकर सीखते हैं। यह सिद्धांत अवलोकन अथवा नकल करके सीखने पे बल देता है। This theory emphasizes learning by observation or imitation. It also considered one's own thinking and understanding necessary for learning. कि सिर्फ, सिर्फ दूसरों को देखना, ठीक है, उनकी नकल करना और उसके साथ साथ खुद से सोचना समझना कि क्या चीज़ें, अ, उनके बिहेवियर में क्या चीज़ें हैं अपनाने लायक है, हमें क्या क्या चीज़ें अपनानी चाहिए, किस तरह से हम उसको अप्लाई करना चाहिए। तो यह अधिगम के लिए स्वयं की सोच एवं समझ को भी आवश्यक मानता है। इसके अलावा व्यक्ति अवलोकन, नकल तथा आदर्श व्यवहार के माध्यम से एक दूसरे को सीखते हैं, दूसरों को देख रहा है, उसकी नकल कर रहा है, ठीक है, और दूसरों का बिहेवियर एक तरह से हम क्या कह रहे हैं bandura कि दूसरों का बिहेवियर एक तरह से वो आइडियल रूप है, ठीक है। आ, हमेशा बच्चे के लिए दूसरा पर्सन एक आइडियल की तरह है, अगर दूसरा पर्सन का बिहेवियर जैसा होगा बच्चा उस तरह के बिहेवियर को अपनाता है। तो इसलिए टीचर की, पेरेंट्स की, सोसाइटी के लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी कि यार बच्चे के सामने सही से व्यवहार करो, उनको कुछ, कुछ गलत मत सिखाओ, ना तुम खुद गलत करो, क्योंकि ब-, जैसा करोगे बच्चा वैसा ही सीखेगा। यह समाज द्वारा स्वीकृत किए जाने व्यवहारों को अपनाता है। It reject behaviour prohibited by society. यह समाज द्वारा वर्जित व्यवहार को नकारता है और यह व्यवहारवाद और संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांतों के बीच की योजक कड़ी भी है, जो आपको समझ में आ गया होगा। अब अगर हम इसके प्रिंसिपल्स की बात करें तो सोशल लर्निंग है, ठीक है, क्योंकि जो सोसाइटी है लर्निंग प्लेस है, बच्चा दूसरों को देखकर सीख रहा है, उनको ऑब्जर्व कर रहा है, चीज़ों को सीख रहा है। Principle of self directed learning कि स्वनिर्देशित शिक्षा का सिद्धांत। तो यहाँ पर बच्चा जब दूसरों को देखेगा, ठीक है, उसके बाद फिर बच्चा सोचेगा समझेगा, अच्छा उस तरह का बिहेवियर करना है तो हमें भी वैसा ही करना चाहिए। अक्सर अब देखते हो कि मूवीज़ देखते हैं, मूवीज़ में आ, जो अलग अलग एक्टर होते हैं उनके लड़ाई करने का ढंग, उनके स्मोकिंग का ढंग, ड्रिंकिंग का तरीका, जो बच्चे उसको देख रहा है, यूथ देख रहा है, वही चीज़ उसको अपनाने लगते हैं, उसी तरह से बिहेवियर करने लगते हैं। जैसे वो लड़ाई करते हैं, ये अपनी लाइफ में भी उस तरह से लड़ाई झगड़ा उस तरह से करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो principle of self directed learning, बच्चा दूसरों को देख रहा है, ठीक है, फिर सोच समझ के फिर उस हिसाब से फिर अपना बिहेवियर में वो चीज़ें अपना कर उसको कर रहा है। Principle of learning by imitation के अनुकरण के द्वारा सीखने का सिद्धांत। और Principle of learning by through experience, तो किस तरह का एक्सपीरियंस, बच्चे का अपने खुद का एक्सपीरियंस और दूसरों का एक्सपीरियंस। अपना भी हमारी लर्निंग, जब हम सोशल लर्निंग की बात करते हैं तो हमारा अपना एक्सपीरियंस जो दूसरों को देखकर आता है, ठीक है। और देखिए दो एक्सपीरियंस है, एक तो हमारा खुद का एक्सपीरियंस और एक एक्सपीरियंस वो है जो बड़े बुजुर्ग जो अपने एक्सपीरियंस हमें शेयर करते हैं। तो ये दो तरह का एक्सपीरियंस, खुद का एक्सपीरियंस और दूसरों का एक्सपीरियंस, दोनों ही माध्यम से हम चीज़ों को सीख रहे हैं। और एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस की बात करें तो शिक्षार्थियों के व्यक्तित्व का विकास में सामाजिक शिक्षा महत्वपूर्ण जो योगदान देती है, ठीक है। शिक्षार्थियों के सामने अच्छे गुणों वाले व्यवहार को प्रदर्शित किया जाना चाहिए, तो इसलिए टीचर्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पेरेंट्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सोसाइटी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। शिक्षार्थियों के सामने बुरे व्यवहार तथा अनैतिक व्यवहार से बचना चाहिए, इस तरह के व्यवहार नहीं करने चाहिए। अभिभावकों तथा शिक्षक को सकारात्मक व्यवहार अपनाना चाहिए। Parents and teacher should behave positively, ठीक है। बच्चों के सामने पॉजिटिव बिहेवियर आपको दिखाना चाहिए। शिक्षार्थियों को अनुकरण द्वारा पढ़ाया जाना चाहिए, ठीक है। जैसे इसमें हम देख रहे हैं कि बच्चा सामने वाले को इमिटेट करके चीज़ों को सीख रहा है, तो छोटी क्लास में अक्सर हम कैसे बच्चों को पढ़ाते हैं, बच्चा टीचर को देखता है फिर इमिटेट करता है, टीचर कोई सेंटेंस या कोई वर्ड बोलता है तो बच्चा उसको इमिटेट करता है। तो स्टार्टिंग में क्या है कि बच्चों को एक्टिविटी के थ्रू भी कराना चाहिए, लेकिन इमिटेशन के थ्रू भी सिखाना चाहिए। और छोटी क्लासेस में लेक्चर की जगह डेमोन्स्ट्रेशन का यूज करना चाहिए, क्योंकि देखो क्या कहा जा रहा है कि बच्चा दूसरों को देखकर चीज़ों को सीख रहा है, ठीक है। तो इसीलिए लेक्चर जो होता है छोटी क्लासेस के लिए बोरिंग होता है, तो बच्चों को डेमोन्स्ट्रेशन कराओ, बच्चों को एक्टिविटीज कराओ, इस तरह से बच्चों को सिखाया जाए। And student should have confidence that they have the ability to do work, do any work. की बच्चों को बचपन से ही देखो उनमें इस तरह की क्षमता विकसित करो, उनमें आत्मविश्वास विकसित करो, बच्चों को बताओ कि आपके अंदर वो क्षमताएं हैं, आप खुद से चीज़ों को कर कर सीख सकते हो। तो शिक्षक को विद्यार्थियों के अंदर आत्मनिर्भर आत्मनिर्भरता विकसित करनी चाहिए बचपन से ही। तो ये सारी बातें जो bandura की ये social learning theory है कहती है कि बच्चा अपने समाज को देखता है, लोगों को देखता है, अपने पेरेंट्स को देखता है, अपने टीचर को देखता है और उन्हीं से चीज़ों को सीखता है, ठीक है। घर में अगर पेरेंट्स बच्चों को झूठ बोलते हैं, अक्सर हम देखते हैं ना कि पेरेंट्स घर पे होते हैं, फ़ोन आता है, ठीक है, तो बच्चों को दे देते हैं, कहते हैं कि नहीं तुम बोल दो कि पापा घर पे नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं और पेरेंट्स कई बार गालियां देते हैं और बच्चा अपने पेरेंट्स को देख रहा है और आगे चलकर बच्चा भी धीरे धीरे गाली देने लगता है, उसको लगता है कि नहीं पापा जो व्यवहार कर रहे हैं, ठीक है, ये अच्छा व्यवहार कर रहे हैं, धीरे धीरे बच्चा भी उसको अपनाता है। तो इसलिए यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब बच्चा अपनी सोसाइटी से सीख रहा है तो टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पेरेंट्स की है, सोसाइटी के लोगों की है कि बच्चे के सामने एक अच्छा आदर्श प्रस्तुत करें, अच्छा व्यवहार प्रस्तुत करें, ताकि बच्चा अच्छी चीज़ें सीखे, गलत चीज़ें ना सीखे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।